बिल्कुल सही,
चलो हम आगे आगे मुड़ते हैं और अब चलते हैं गोपीनाथ मुंडे जी के ओर।
बिल्कुल।
गोपीनाथ मुंडे जी के लिए पिछला साल जो है वो काफ़ी बार बार ऐसी कई सारी घटनाएं हुई कि जिसके कारण उन्हें अवमान सहना पड़ा, इंसल्ट फील करना पड़ा, दो कदम पीछे जाना पड़ा।
बिल्कुल।
ऐसे कई सारे उनके ही लोग उनको छोड़ के चले गए और उनके लिए पिछला साल जो है वो अच्छा नहीं था। आने वाला जो साल है वो किस तरह का होगा?
बिल्कुल। देखिए, जब हम 12-12 की बात करते हैं तो असली गोपीनाथ जी का डेट ऑफ बर्थ मेरे पास मिला है, उसके ऊपर मैं अध्ययन कर चुका हूं। डेफिनेटली पब्लिक के लिए वो जो डेट ऑफ बर्थ है, उसके अलावा मेरे पास जो डेट ऑफ बर्थ है सर, राहु की महादशा गोपीनाथ के ऊपर चल रही थी। गोपीनाथ जी ने 3 बार पार्टी छोड़ने का प्रयत्न किया, मगर वो पार्टी उनसे छूटी नहीं, हिम्मत नहीं बंधा सके। घर के लोगों ने भी उनके अगेंस्ट में क्रांति शुरू कर दी, चाहे वो उनके भाई हों पंडित मुंडे या उनके बेटे धनंजय मुंडे हों, उन्होंने डेफिनेटली गोपीनाथ के सामने उनके ही द्वारा बनाए हुए लोग उनके सामने खड़े हो गए। प्रमोद महाजन के द्वारा बनाए हुए और गोपीनाथ के द्वारा बनाए हुए लोग जो हैं उनके सामने खड़े हुए।
पंडित जी देखिए, गोपीनाथ मुंडे एक बड़े मास लीडर है। अगर इस राज्य की बात करें हम महाराष्ट्र की, तो मेरा तो मेरा ये कहना है कि आने वाला जो साल होगा वो गोपीनाथ मुंडे जी के लिए किस तरह का होगा ये बताइए, क्योंकि उनके जो समर्थक है उनको इसकी बहुत बड़ी चिंता लगी हुई है।
देखिए, 26/12/2012 तक वही मैं कह रहा था कि राहु की महादशा में आदमी को संघर्ष करना पड़ता है, अपनों से धोखा रहता है, अपने वर्कर्स से धोखा रहता है, अपने लोगों से धोखा रहता है, जो उनको हुआ, उनका खुद का एक्सीडेंट भी हुआ। मगर 26/12 यानी अभी 26 तारीख जो आ रही है उसके बाद गोपीनाथ मुंडे की गुरु की महादशा शुरू हो रही है। इस बात में कोई दो राय नहीं कि मैं आपके शो के माध्यम से ये कहता जा रहा हूं कि 2014 के इलेक्शन में हो सकता है महाराष्ट्र में भगवा फड़के, अगर शिवसेना का चीफ मिनिस्टर होता है तो गोपीनाथ मुंडे को क्लियरली गुरु की महादशा जो है वो उप मुख्यमंत्री का दावेदार बताती है। अगले 7 से 8 महीनों में गोपीनाथ मुंडे के ऊपर एक ऐसी ग्रह दशा का निर्माण हो रहा है कि ये राष्ट्रीय नेता के रूप में तो उभरेंगे ही उभरेंगे, महाराष्ट्र में भी इनका सम्मान जो है वो 2 गुना बढ़ेगा।
जी।